नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं polycystic ovary syndrome या फिर पॉलीसिस्टिक ओवरी डिसऑर्डर, ठीक है। देखिए, एक ये एक ऐसा syndrome है, एक ऐसा डिसऑर्डर है जो जनरली ग्रोइंग एज की लड़कियों में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। जो फीमेल्स जो होती हैं, जो वुमेंस अभी ग्रोथ फेज़ में है, डेवलप फेज़ में है या डेवलप जिनको अब फर्टाइल एज आने वाली है, उनमें ये ज़्यादा पाया जाता है। Just because of this today, आजकल की जो लाइफ स्टाइल है उसकी वजह से ये बीमारी कुछ ज़्यादा ही हो रही है, ठीक है। तो लाइफ स्टाइल इम्प्रूवमेंट तो बहुत ज़रूरी है। तो पहले आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो polycystic ovary syndrome disorder ये होता कैसे है, क्यों होता है, क्या कारण है होने के, इसका इलाज क्या है, इसको डायग्नोज कैसे करना है, इसको रोकना कैसे है और इसको खुद पे हावी होने से आपको कैसे बचना है इससे, क्योंकि इसकी वजह से डिप्रेशन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो देखिए होता क्या है, लोग घबरा जाते हैं, लेकिन घबराना तो अब है नहीं, क्योंकि प्रॉब्लम अगर आ गई है तो उससे लड़ना ही सिर्फ एक लौता सोल्यूशन बचता है। तो आज की इस वीडियो में इन्हीं सब कुछ चीज़ों पे डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं polycystic ovary syndrome. तो जैसे कि मैंने बताया, polycystic ovary syndrome मतलब ओवरी में पॉली मतलब बहुत सारे सिस्ट, यानी कि सिस्ट क्या होता है, सिस्ट ऐसा चीज़ होता है जो गांठ टाइप का होता है, उसके अंदर फ्लूइड फिल्ड होता है, ठीक है। और यही बहुत सारे गांठ हो जाते हैं ओवरी के अंदर, फीमेल्स ओवरी में बहुत सारी गांठों का बन जाना, इसको कहते हैं polycystic ovary syndrome. और इसकी वजह से प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस तो आती ही आती हैं, साथ ही साथ लाइफ स्टाइल में भी बहुत सारी चीज़ें बदलती हैं। तो आइए देखते हैं कैसे होता है, क्या होता है। देखिए इसमें जो ये जो होता है ना, सिस्ट बनता कैसे है, तो क्या होता है, देखिए ये ओवरीज में हमारी बॉडी में क्या होता है, मेल हार्मोन्स भी थोड़े क्वांटिटी में प्रेजेंट होती हैं और female हार्मोन भी प्रेजेंट होती हैं। female हार्मोन्स की वजह से जो लड़कियां हैं, जो औरतें हैं, वो प्रेग्नेंट हो पाती हैं, और मेल हार्मोन्स की वजह से जो भी थोड़े बहुत हेयर्स ग्रोथ होते हैं वो होते हैं, ठीक है। तो मेल हार्मोन जब डोमिनेट हो जाता है, अभी नॉर्मल बॉडी की अगर बात करें तो female हार्मोन्स डोमिनेट है, इसलिए आप क्या कर रहे हैं कि फीमेल्स हार्मोन ज़्यादा हैं बॉडी में, इसलिए प्रेगनेंसी हो पाती है, सेक्स डिज़ायर्स होता है, बहुत सारी चीज़ें, खूबसूरती और बॉडी वेट नहीं बढ़ता, ये सारी चीज़ें होती हैं, आराम से सो पाती हैं। लेकिन जब यही हार्मोन कम हो जाए और जो मेल हार्मोन्स है वो ज़्यादा उभरने लगे सामने, तो क्या होता है, तो बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। इनफर्टिलिटी तो होता ही होता है, साथ ही साथ और भी बहुत सारी जुड़ी समस्याएं होती हैं, दाढ़ी मूछ आना, इरेगुलर बॉडी वेट हो जाना, कहीं स्किन का डार्कनेस हो जाना, कालापन जिसको कहते हैं, तो उसी के बाद वही चीज़ें होती हैं। यानी कि हार्मोन लेवल का क्या हो जाता है, इम्बैलेंस हो जाता है। अब ये होता कब है, देखिए जब ये नॉर्मली जो ये फर्टाइल एज होती है 15 से 44 वर्ष की महिलाओं में ये बीमारियां ज़्यादा होती हैं, यानी कि सोलह साल की लड़की को भी हो सकता है और 40 साल की औरत को भी हो सकता है, ठीक है। अब देखिए इसमें होता क्या है, जैसे कि मैंने बताया कि ये वुमेन्स की ओवरीज, ओवरी क्या होती है, ओवरी एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है जहाँ से क्या estrogen और प्रोजेस्ट्रॉन ये दो हार्मोन्स होते हैं, female हार्मोन प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। और यहीं से थोड़ी सी मात्रा में, जैसे कि मैंने बताया, मेल हार्मोन एंड्रोजन जिसका नाम होता है वो भी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। यानी कि estrogen progesterone तो अमाउंट में प्रोड्यूस होता है, ये थोड़ी सी मात्रा में एंड्रोजन भी प्रोड्यूस होता है जो कि मेल हार्मोन्स होता है, ठीक है। अब देखिए ओवरी क्या करती हैं, ओवरी फर्टिलाइज्ड एग का रिलीज करती हैं बाय sperm, ठीक है। Release of egg each month known as ovulation, ठीक है। ओवरी जो ये एग्स होती हैं इनको रिलीज़ करती हैं, हर महीने ओवरी एग रिलीज़ करती हैं और इसी प्रोसेस को ovulation कहते हैं, ठीक है। तो एफ अब देखिए ये ovulation की प्रोसेस में भी एग्स रिलीज़ हो रहा है, वो कैसे निकल रहा है, देखिए क्या होता है, FSH यानी कि follicle-stimulating hormones होता है, ठीक है। अब इस हार्मोन का हिंदी में कुछ नाम नहीं हो सकता, सिर्फ इसका नाम है follicle-stimulating hormones. मैं ऐसा इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मैम हिंदी यूज़ कीजिए, हिंदी यूज़ कीजिए, तो मैं हिंदी में ही आपको बताती हूँ, लेकिन अब जो नाम इंग्लिश में है वो तो इंग्लिश में ही रहेंगे, ठीक है। तो देखिए follicle-stimulating hormones क्या करता है, follicle-stimulating hormones ovary को स्टिमुलेट करता है, ओवरी को बोलता है कि भाई आप फॉलिकल प्रोड्यूस करो जिसमें एग्स हैं। फॉलिकल्स क्या होते हैं, फॉलिकल्स मतलब एक sac like structure, sac like structure मतलब एक ऐसा गुब्बारे जैसा स्ट्रक्चर जिसमें लिक्विड फील्ड होता है और उसी में एग्स भी होते हैं, ठीक है। तो ये FSH क्या कहता है, ओवरी को कहता है कि आप फॉलिकल प्रोड्यूस करो जिसमें एग हैं, ठीक है। और luteinizing hormone LH क्या करता है, ठीक है, LH क्या करता है कि ओवरी को कहता है भाई आप एग्स तो प्रोड्यूस करो लेकिन ऐसे एग प्रोड्यूस करो जो मैच्योर एग हैं, ठीक है। कैसे एग्स हैं, मैच्योर एग हैं, ऐसे एग्स को आप प्रोड्यूस करो। हम्म, तो ये दो हार्मोन्स है FSH और LH, ठीक। ओवरीज के बारे में आपको I guess की बहुत सारी बातें मैंने थोड़ी बहुत जो जनरल चीज़ें बता दी, ठीक है।
अब यही एग क्या होते हैं, जो ये मैच्योर एग है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की वजह से, LH से यहाँ मैंने डिनोट किया है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स की वजह से ये जो मैच्योर एग्स रिलीज हो रहे हैं, यही एग क्या होंगे, मेल sperm से जाके फर्टिलाइज होंगे। फर्टिलाइज मतलब निषेचन जिसको आप कहते हो, फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होगी, ठीक है। तो और हर महीने आपकी ओवरी, जो फीमेल्स की ओवरी होती है, हर महीने एग्स का निर्माण करती है, अंडों का निर्माण करती है, और इसी प्रोसेस को ovulation कहते हैं, ठीक है। तो ये एक ओवरी का नॉर्मल प्रोसेस है, आपका reproductive ऑर्गन कैसे काम करता है ये मैंने बताया। अब देखिए, अब इन्हीं प्रोसेस में कुछ ऊपर नीचे हो गया तो प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, क्योंकि भाई ओवरी एक ऐसी जगह है जहाँ से दो हार्मोन निकल रहे हैं, मेल भी और female भी, थोड़ी सी female तो ज़्यादा है, मेल थोड़ी मात्रा में है। और female हार्मोन कौन कौन से हैं, estrogen और progesterone, और मेल हार्मोन कौन से हैं, एंड्रोजन। और यही हार्मोन ज़्यादा हावी हो जाएगा अगर तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अब देखिए, अब अगर हार्मोन्स जो है, एंड्रोजन लेवल हार्मोन ज़्यादा कैसे हो जाता है, तो देखिए इसके लिए कॉजेज़ अब हमने बात की। कॉजेज़ की अगर बात करें तो जीन्स, कुछ जीन्स होते हैं, कुछ जेनेटिक फैक्टर होता है। जेनेटिक फैक्टर हो सकता है फैमिली में किसी को हो जो बच्चे में आ गया है, बेबी में आ गया है, अब उनको आगे फ्यूचर में प्रॉब्लम हो सकती है, ये एक प्रॉब्लम होती है। और एक दूसरा होता है इंसुलिन रेजिस्टेंट। तो देखिए मैं आपको एक बात बता देती हूँ, सत्तर परसेंट केसेस में जिन महिलाओं को ये होता है PCOS, उनमें इंसुलिन रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, सत्तर परसेंट केसेस में। और मैं आपको एक बात ये भी बता देती हूँ कि PCOS एक ऐसी बीमारी है जो सत्तर परसेंट औरतों को पता भी नहीं होती है कि उनको ये बीमारी है, उनको ये प्रॉब्लम है, क्योंकि Symptoms थोड़े से होते हैं जिसको नेग्लेक्ट कर लेते हैं लोग। आगे बात करेंगे Symptoms के बारे में। तो रिसर्च के हिसाब से सत्तर परसेंट औरतों को तो आभास भी नहीं होता कि PCOS से वो जूझ रही हैं। और एक रिसर्च में ये भी सामने आया था कि सिर्फ दो परसेंट महिलाओं को पता होता है कि उनको ये प्रॉब्लम है, ठीक है। डायग्नोज सिर्फ दो परसेंट महिलाओं का ही हो पाता है। तो देखिए इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या, अब इंसुलिन क्या होता है, देखिए इंसुलिन भी एक हार्मोन्स है जो बीटा सेल्स, पैनक्रियाज के बीटा सेल से प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, ये शरीर को मदद करता है शुगर, ठीक है, जो हम खाना खाते हैं, खाने से क्या करता है इंसुलिन, खाने से शुगर को यू लेता है, यानी कि, और उसी शुगर को यूज़ करता है फॉर एनर्जी के लिए। देखिए मैं ज़्यादा साइंस में नहीं जाऊंगी, थोड़ी थोड़ी बातें आपको बताऊंगी जितना आपके काम का है। जैसे हमने खाना खाया तो बॉडी ने उसको तोड़ा मरोड़ा, बहुत सारी चीज़ें की, और तोड़ने मरोड़ने के बाद उसके काम का क्या था, शुगर, क्योंकि वही शुगर उनको as a source of energy use करना है, ठीक है। तो इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो इसी प्रक्रिया में मदद करता है, ठीक है, कि जो बॉडी ने जो शुगर दिया, जो हमने खाना खाया, खाने ने जो शुगर दिया, उस शुगर को अब कैसे यूज़ करना है एनर्जी के लिए, दिन भर की ऊर्जा में कैसे लगाना है कामों में, उसमें मदद किया, ठीक है।
तो क्या होता है, तो जब हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, जब PCOS की कंडीशन आती है, तो शरीर क्या करता है, इसी इंसुलिन को यूज़ नहीं कर पाता है। शरीर जो बॉडी जो पैनक्रियाज इंसुलिन रिलीज़ कर रही है इसको यूज़ नहीं कर पाता है, और क्या करता है कि पैनक्रियाज को ट्रिगर करता है कि और इंसुलिन चाहिए, और इंसुलिन चाहिए, और इंसुलिन चाहिए, ज़्यादा इंसुलिन की ज़रूरत है। तो जब सिक्रीशन बढ़ गया, जैसे फिर क्या हो गया, सिक्रीशन बढ़ गया, अब इंसुलिन ज़्यादा हो गया तो मेल हार्मोन्स भी बढ़ने लगे, यानी मेल हार्मोन कौन सा, एंड्रोजन, ठीक है। female की बॉडी की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो female की बॉडी में क्या हुआ भाई कि इंसुलिन बॉडी ने यूज़ नहीं किया प्रॉपर, जबकि बॉडी में है इंसुलिन, लेकिन बॉडी ने उसको यूज़ नहीं किया। अब यूज़ नहीं किया तो अब बॉडी को लग रहा है इंसुलिन ख़त्म है, तो उसने क्या किया, ब्रेन को सिग्नल भेजा, ब्रेन ने फिर पैनक्रियाज को ट्रिगर किया कि भाई फिर से हार्मोन रिलीज़ करो, बॉडी में नहीं है। जब बॉडी में फिर रिलीज़ हुआ, फिर नहीं यूज़ हो पाया प्रॉपरली, फिर रिलीज़ हो रहा है, बार बार रिलीज़ हो रहा है, तो लेवल तो बढ़ ही रहा है ना भाई। जब लेवल बढ़ रहा है तो उस लेवल की वजह से क्या हो रहा है, मेल हार्मोन यानी कि एंड्रोजन भी बढ़ रहा है बॉडी में। तो ये हार्मोनल इम्बैलेंस ही हुआ, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि मेल हार्मोन ज़्यादा हो जाएगा तो भी PCOS की कंडीशन आ सकती है, ठीक है। अब देखिए Symptoms की बात करें तो फ्रेंड्स, मैं इससे पहले आपसे एक बात रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है टेन डायरेक्शन न्यूज़ के नाम से, प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपसे शेयर कर रही हूँ। तो Symptoms की बात करें तो देखिए नॉर्मली हर मंथ पीरियड आता है, ठीक है, लेकिन जिन महिलाओं को PCOS होता है यानी कि पी polycystic ovary syndrome या पॉलीसिस्टिक ओवरी डिसऑर्डर जिनको होता है, उनको पीरियड्स तो आते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है उनको आठ से कम पीरियड्स आते हैं। नॉर्मली आठ गिनती के आठ पीरियड्स होते हैं, मतलब आठ भी होते हैं, हो सकता है आठ से कम हो जाए या हो ही ना, ठीक है, यानी कि मेंस्ट्रुअल इर्रेगुलर, ठीक है, इर्रेगुलर पीरियड्स होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए as lack of ovulation prevent the uterine lining from shedding, क्योंकि देखिए जब ovulation ही नहीं हो रहा है भाई, ओवरी में अंडे बन ही नहीं रहे हैं, अब वो अंडे रिलीज़ हो ही नहीं रहे हैं, बाहर निकल ही नहीं रहे हैं, तो जब अंडे नहीं रिलीज़ होंगे तो एक वॉल होती है यूटेराइन, तो वही वॉल जब झड़ झड़ती है, बाहर निकलती है, तो वही पीरियड्स में निकलता है। तो जब यूटेराइन की वॉल ही नहीं शेड करेगी, झड़ेगी ही नहीं, तो पीरियड्स किस बात का, ठीक है, तो पीरियड्स ही नहीं होते हैं, यानी कि प्रॉपर ovulation नहीं, ओवरी अंडे नहीं बनाती है। अब अंडे नहीं बनेंगे तो बाहर नहीं निकलेंगे, और जब बाहर नहीं निकलेंगे तो अब बाहर कैसे निकलेंगे, यूटेराइन की वॉल से शेड करके, तो वो भी नहीं होता, ठीक है। तो या तो फिर ऐसा हो सकता है हैवी पीरियड्स हो जाएगा, उसको भी लोग निगलेक्ट कर जाते हैं। हैवी पीरियड्स देखिए, अब जब कई महीनों तक पीरियड्स नहीं हुआ, भाई एक महीने नहीं हुआ, दो नहीं हुआ, तो यूटेराइन की वॉल क्या हो गई, परत दर परत परत दर परत मोटी होती चली गई। तो जब एक महीने नहीं हुआ, दूसरे महीने नहीं हुआ, तीसरे महीने होगा तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो हैवी पीरियड्स इसको कहते हैं। तो हैवी पीरियड्स भी होता है जिसको लोग अक्सर निगलेक्ट कर लेते हैं, आज दो महीने से आया भी तो नहीं, तो ऐसा नहीं होता, ठीक है। अगर नहीं आया तो कंडीशन वर्स है। फिर अब क्या होता है, बालों का उगना। बालों का उगना, इसको अगर फीमेल्स में दाढ़ी मूँछ आने लग जाए तो इसको हम कहते हैं hirsutism, H I H I R U I T I S M, hirsutism. इस कंडीशन को हिरोटिज्म कहते हैं, डॉक्टर्स यूज़ करते हैं इस टर्म को। तो जैसे अगर फीमेल्स को दाढ़ी मूँछ आने लग जाए तो जो जो नॉर्मल में फीमेल्स में नहीं होता है वैसा कुछ होने लगेगा, ठीक है। स्किन ऑयली हो जाएगी, ऑयली स्किन की वजह से क्या होने लगेंगे, एक्नेज वगैरह, कील मुहासे ज़्यादा होने लगेंगे। और क्या होगा, बॉडी का वज़न बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि आपकी बॉडी ने हार्मोन में हार्मोन का इम्बैलेंस हो गया है और इंसुलिन की रेजिस्टेंस हो गई है। इंसुलिन की रेजिस्टेंस की वजह से डायबिटीज़ हो जाती है, ठीक है। इंसुलिन की रेजिस्टेंस हुई, बॉडी में शुगर भी बढ़ा, शुगर भी बढ़ रहा है भाई, तो क्या होगा, डायबिटीज़ होगी। तो देखिए वेट गेन यानी कि ओबेसिटी, मोटापा, ठीक है। मोटापा तो बहुत लीडिंग कॉज है PCOS को, जिन लोगों जिन फीमेल्स में मोटापा होता है उनमें ये हो सकता है, ठीक है। तो वेट गेन होता है। Male pattern baldness, male pattern baldness मतलब कि कहीं इधर उधर से बाल नहीं जाना, सिर के बीचों बीच से बाल गायब होना, that is called male pattern baldness, ठीक है। फिर उसके बाद darkening of skin, groin areas में हाथ के नीचे कुछ ज़्यादा ही काला होना, that is called darkening of skin. फिर हेडेक्स, कंटिन्यू सिर दर्द होते रहना। हेडेक्स क्यों? क्योंकि भाई एपनिया हो जाता है। एपनिया मतलब आप कई रातों से सो नहीं पाते हैं, तो जब कई रातों से कोई सोएगा नहीं तो सिर दर्द तो पक्की होगी, ठीक है। अब इफ़ेक्ट्स को देखते हैं, इससे क्या क्या होता है भाई, PCOS के क्या इफ़ेक्ट हैं। इनफर्टिलिटी, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, हार्मोन लेवल इम्बैलेंस है, ओवरी एग्स नहीं प्रोड्यूस कर रही है, तो female मेल स्पर्म से क्या चीज़, मेल स्पर्म से कौन सा एग फर्टिलाइज्ड होगा, तो इनफर्टिलिटी बहुत हो जाती है, ठीक है। मेटाबॉलिक syndrome, मेटाबॉलिक syndrome क्या होता है, मतलब कि बॉडी, आपके ब्लड में शुगर लेवल बढ़ जाएगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन यानी कि इनको गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। अगर high density lipoprotein good cholesterol का अमाउंट बॉडी में अच्छा खासा है तो फैट का डिपोजिशन नहीं होगा, कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन नहीं होगा। हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन कम हो जाती है और लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, और इन्हीं पूरे कंडीशन को यानी कि शुगर लेवल बढ़ा हुआ होना, ब्लड प्रेशर बढ़ना, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन कम और एलडीएल ज़्यादा होना, इसकी वजह से क्या होता है, हार्ट disease का खतरा बढ़ जाता है और हार्ट disease और डायबिटीज़ जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ने लगता है। भाई ब्लड शुगर लेवल बढ़ गया ना, ब्लड शुगर लेवल कैसे बढ़ा मैंने आपको बताया, क्योंकि इंसुलिन रेजिस्टेंस, एनर्जी यूज़ नहीं हो रही है, इंसुलिन निकले जा रही है, ये हो गया, ठीक है। फिर स्लीप एपनिया, स्लीप एपनिया मतलब कई रातों से स्विच, सोए ही नहीं है, नींद ही नहीं आ रही है। और क्या हो सकता है, एंडोमेट्रियल कैंसर हो सकता है, क्योंकि यूटेरस के ऊपर कंटिन्यू लेयर पे लेयर, लेयर पे लेयर चढ़ती जा रही है। और क्या हो सकता है, डिप्रेशन। भाई जिसकी बॉडी में इतना कुछ चलने लगेगा, उनको दिखेगा सामने से कि मेरे फेस पे बाल आ रहे हैं, इधर इधर वो प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम, वेट गेन, बहुत सारी चीज़ें, तो डिप्रेशन होना तो बहुत स्वाभाविक सी बात है। लेकिन डिप्रेस नहीं होना है लेडीज़, आपको करना क्या है, सिर्फ ज्ञान रखना है चीज़ों का और अपनी लाइफ स्टाइल को इम्प्रूव करना है। मैं आगे वो भी बताने वाली हूँ, ठीक है। अब देखिए डायग्नोसिस की अगर हम बात कर लेते हैं तो देखिए डायग्नोसिस के लिए क्या होता है कि बहुत सारे तरीके हैं डायग्नोस करने का, पता करने का। तो सबसे पहला तो लोग कॉमनली जो करवाते हैं ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट में से ये पता चल जाता है कि कहीं मेल हार्मोन का लेवल ज़्यादा है तो हार्मोन की लेवल पता चल जाएगी, शुगर की लेवल पता चल जाएगी, क्योंकि भाई शुगर बढ़ जाता है तो शुगर की लेवल पता चल जाएगी। तो ब्लड टेस्ट लोग एक कॉमन करवाते ही हैं। फिर उसके बाद पेल्विक एग्जामिनेशन। पेल्विक एग्जामिनेशन में क्या होता है, डॉक्टर्स ग्लव्स पहन के विजाइना में फिंगर्स डाल के एग्जामिन करते हैं कि कहीं इर्रेगुलर कोई ग्रोथ, कोई गांठ, कुछ, क्योंकि सिस्ट है भाई, गांठ तो है ही, ऐसा कुछ तो नहीं है, तो पेल्विक एग्जामिनेशन इसको कहते हैं, ठीक है। और फिर क्या, कोलेस्ट्रॉल लेवल बॉडी का चेक किया जाता है और अल्ट्रासाउंड तो करवाते ही हैं, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल लेवल क्यों, क्योंकि भाई हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन का क्या सीन है, एलडीएल का क्या सीन है, सब देखेंगे, ठीक है। अगर ये कम है वो ज़्यादा है तो। फिर उसके बाद देखिए अब डाइट की बात कर लेते हैं। वजन पहले ही बढ़ा हुआ है लेडीज़, तो चावल तो बिल्कुल नहीं खाना है आपको, ठीक है। सबसे ज़्यादा ग्लाइसेमिक इंडेक्स उसी का होता है जिसको खाने से वेट बढ़ेगा। तो खाना खाना क्या है आपको, सिर्फ आपको ग्रीन वेजिटेबल्स खानी है और फ्रूट्स खाने हैं, ठीक है। फ्रूट्स में भी ऐसा मत कंज्यूम कीजिए कि केला ही केला खाए जा रहे हैं, क्योंकि उससे थोड़ा सा वेट बढ़ जाता है। तो ग्रीन वेजिटेबल्स आपको खाने हैं और हेल्दी डाइट लेनी है। फालतू का इधर उधर का ये जो फास्ट फूड्स होते हैं ये सारी चीज़ें नहीं खानी है, ठीक है। यानी कि आपको एक हेल्दी लाइफ स्टाइल फॉलो करनी है, क्योंकि अगर ये फॉलो करेंगे तो एक स्टेज ऐसी आ सकती है कि आपका हेल्दी वेट मेंटेन होगा तो फर्टिलिटी में इशू बिल्कुल नहीं आएगा। जो और फर्टिलिटी में इशू नहीं आएगा, आपका वेट हेल्दी रहेगा तो आपका बॉडी अच्छा दिखेगा, आपको डिप्रेशन नहीं होगा, सोने में प्रॉब्लम नहीं होगा, ओबेसिटी नहीं होगा, आप अच्छे दिखोगे ओवरऑल। तो मैं सिर्फ लेडीज़ से इतना कहना चाहूँगी, डिप्रेशन किसी भी चीज़ का हल नहीं है, कोई भी चीज़ देख के डरना नहीं है आपको, सिर्फ सोल्यूशन देखते जाना है आगे का, ठीक है।
और मैं एक बात और बोल देती हूँ आपसे कि प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ आप लोगों से बार बार कि यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है टेन डायरेक्शन न्यूज़ के नाम से, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रही हूँ, प्लीज़ उसे भी फॉलो कीजिएगा, ठीक है। और देखिए क्या करना है, exercise रोज़ डेली, कम से कम रोज़ नहीं हो पाता है तो हफ्ते में चार दिन आप तीस मिनट का वर्कआउट, इंटेंस वर्कआउट आप कीजिए। इससे होगा ये कि आपकी बॉडी शेप में रहेगी और वेट नियंत्रण रहेगा आपका, और आपका जो हार्मोन इम्बैलेंस है थोड़ा सा नॉर्मल तो होने की कोशिश में आ जाएगा, क्योंकि नेचुरल एयर फ्रेश एयर और excercise का बहुत असर पड़ता है बॉडी पर, ठीक है। तो इंटेंस वर्कआउट इज़ मस्ट, अगर डेली नहीं तो कम से कम four days in a week is mandatory, ठीक है, अगर ये कंडीशन आपके संग है तो, ठीक है। तो this is अभी तक की बात हो गई। अब आप सोचेंगे कि अब भाई इतनी चीज़ें हैं, तो देखिए मैं आपको गारंटी तो नहीं कह सकती, लेकिन अगर आपने नॉलेज रखा चीज़ों के बारे में, आपको पता है कैसे चीज़ों से ओवरकम करना है, तो आप बहुत सारी चीज़ों से लड़ सकते हैं। तो अब देखिए ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं। अगर आपने हेल्दी वेट मेंटेन किया हुआ है, ठीक है, हेल्दी वेट मतलब कि जितना नॉर्मल वेट है उससे भी आप दो चार परसेंट कम ही करके चलिए। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका अगर पैंतीस किलो वेट होना चाहिए, आपने बत्तीस कर लिया तो आपका नुकसान है, नहीं, इतना करके चलेंगे तो आपकी बॉडी PCOD से पहले ही पीड़ित है, तैंतीस भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, तैंतीस किलो भी चलेगा, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है। फिर देखिए अब सब कुछ है, सब कुछ नॉर्मल है, तो सब कुछ नॉर्मल है तो क्या हो सकता है, फर्टिलिटी में इशू नहीं आएगा। एक चीज़ है प्रोजेस्टिन, ठीक है, प्रोजेस्टिन हार्मोन जो है ये female हार्मोन प्रोजेस्टेरॉन जो है, ये आपका estrogen और प्रोजेस्ट्रॉन जो ओवरी से प्रोड्यूस होता है, ये हार्मोन की कमी हो रही है भाई, तो प्रोजेस्टिन दी जा सकती है। इससे कैसे किस फॉर्म में देना है, देखिए ये पिल्स के फॉर्म में भी आती है, पैच के फॉर्म में भी आती है और वेजाइनल रिंग के फॉर्म में भी आती है। वेजाइनल रिंग जो कि रिंग जैसी होती है लेकिन सॉलिड नहीं होती, आराम से मूवेबल होती है, वेजाइना के अंदर इंसर्ट कर दिया जाता है और धीरे धीरे इसमें से हार्मोन रिलीज होता रहता है बॉडी के अंदर, ठीक है, थ्रू वेजाइना। इससे क्या होता है कि हार्मोन जो है लेवल बैलेंस रहता है, ovulation रेगुलेट होता है और जो एक्सेसिव हेयर ग्रोथ हो रही है वो नहीं होगी भाई, क्योंकि आपकी बॉडी में हार्मोन्स की तो कमी है, तो हार्मोन मेंटेन हो रहा है धीरे धीरे, तो एक्सेसिव हेयर ग्रोथ नहीं होगा, हार्मोन की जो इम्बैलेंस हो रही है वो नहीं होगी, चीज़ें कंट्रोल में आ जाएंगी, ठीक है, और ovulation भी होगा। और जब ovulation होगा तो मेल sperm जाने के संग संग फिर क्या होगा, मैच्योर एग्स भी होंगे और फिर प्रेगनेंसी वाली कंडीशन भी आएगी। So you know you are not need to worried at all, सिर्फ चीज़ों को पता रखना है। फिर अगली चीज़ है मेटफॉर्मिन। अगर टाइप डायबिटीज़ जैसी कंडीशन आ ही गई है भाई, इंसुलिन रेजिस्टेंस हो ही गया है, बॉडी शुगर लेवल बढ़ा ही हुआ है, तो मेटफॉर्मिन जो है ले सकते हैं, दे सकते हैं डॉक्टर। मेटफॉर्मिन से क्या होगा कि जो इंसुलिन का लेवल है वो इम्प्रूव होगा, ठीक है।
फिर एक चीज़ है क्लोमीफोर। क्लोमीफोर क्या है? It is a clomiphene, it is a fertility drug, इसको दी जा सकती है। फर्टिलिटी ड्रग्स लेने से क्या होगा कि जो फीमेल्स इनफर्टाइल हो गए हैं ड्यू टू PCOS, प्रेगनेंसी नहीं कंसीव हो रही है, उसमें हो सकता है, ठीक है। फिर आते हैं hair removal treatments. Hair removal treatments में आप पूछ सोचेंगे कि जो हेयर रिमूवल क्रीम है ये सच नहीं, लेज़र ट्रीटमेंट्स आ रहे हैं आजकल, you you are not suppose to worry. Laser treatment आ रहे हैं, हाँ ठीक है, दाढ़ी मूछ आ रही है, ट्रीटमेंट है, इतनी सारी ब्यूटी ट्रीटमेंट्स हैं, आप लेज़र थेरेपी ले सकते हैं, बालों को लेज़र के थ्रू रिमूव कर दिया जाएगा, ठीक है। प्रॉब्लम है तो सोल्यूशन भी है। अब सर्जरी की बात करें तो देखिए, सर्जरी ऐसा नहीं है कि कुछ काट पीट के कुछ इधर उधर से, नहीं, बहुत आराम से ओवरी ड्रिलिंग इसको कहते हैं, ठीक है। वेजाइना के थ्रू पाइप, एक पाइप इंसर्ट किया जाता है, पाइप इंसर्ट करके क्या करते हैं, ओवरी में ड्रिल्स करते हैं, छेद करते हैं, ठीक है। इस छेद करने से क्या होगा कि थोड़े थोड़े छोटे छोटे छेद कर दिए जाते हैं ओवरी में, या फिर नीडल इंसर्ट करके ओवरी में छोटे छोटे छेद कर देंगे। उससे क्या होगा, जब छेद कर देंगे तो ovulation होने लगेगा, जो अंडे बन रहे हैं अंडे बनने लगेंगे, ठीक है, ovulation की प्रोसेस होने लगेगी। ये ओवरी ड्रिलिंग मैंने आपको बताया सर्जरी में, ठीक है। तो friend, this is all about PCOS या फिर polycystic ovary disease. तो इससे डरना, घबराना या फिर भ्रम रखना किसी तरह का कि काश मैंने ये ना किया होता तो ये हो जाता, ऐसा हो जाता, वैसा हो जाता, ये सब चीज़ें नहीं सोचनी है। ये सिर्फ एक लाइफ स्टाइल है आपको जो इम्प्रूव करनी है अपनी। अगर आपने लाइफ स्टाइल इम्प्रूव कर ली तो आप आधी जंग तो ऐसे ही जीत जाएंगे, और थोड़ी जो बची खुची है वो डॉक्टर्स आपको हेल्प कर देंगे। ट्रीटमेंट, हमारा मेडिकल ट्रीटमेंट इतना सारा है, वो हेल्प कर देगा आपको। तो, तो this is all about PCOS। उम्मीद करती हूँ जैसा आपको समझाना चाह रही थी, बताना चाह रही थी अपनी बात को, वैसे कह पाई हूँ आपसे। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप मुझे बता दीजिए, मैं आपके सजेशंस को इनकॉर्पोरेट करूँगी। तो this is all about today's video. और हाँ, एक चीज़ और, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स से शेयर कीजिए, आगे जानकारी को पास करते रहिए, लोगों तक पहुंचनी चाहिए बातें। और this is all about today's video. Thank you very much.